नमस्कार, आप देख रहे हैं khabar29 और मैं हूँ आपके साथ कंचन। पन्ना जिले में एक और मजदूर की सिलिकोसिस नामक लाइलाज बीमारी से मौत हो गई है। हबीब खान नाम के ये मजदूर 2010 से सिलिकोसिस बीमारी से पीड़ित थे, जिन्होंने जिला अस्पताल में अंतिम सांस ली। मजदूर की मौत से परिजन सदमे में है और सरकार और जिला प्रशासन से परिजनों ने सहायता राशि उपलब्ध कराने की मांग की है। आखिर क्या है सिलिकोसिस की बीमारी और कैसे होती है सिलिकोसिस नाम की लाइलाज बीमारी, देखिए इस रिपोर्ट में। मध्य प्रदेश का पन्ना जिला वैसे तो देश दुनिया में बेशकीमती हीरो के लिए विश्व प्रसिद्ध है, लेकिन यहाँ पर निवास करने वाले मजदूरों वर्ग के लोगों को अपने परिवार का भरण पोषण करने के लिए आज तक प्रशासन प्रशासन की तरफ से कोई पुख्ता इंतजाम नहीं किए गए हैं। यहाँ के अधिकतर मजदूर पत्थर खदानों में काम कर अपना भरण पोषण करते हैं, क्योंकि पन्ना जिले में हीरा और पत्थर खदानों के अलावा और कोई रोजगार के संसाधन मजदूरों के लिए उपलब्ध नहीं है। ऐसे में हीरा खदानों में काम करने के लिए मजदूरों को खदान के लिए जगह इसलिए उपलब्ध नहीं हो पाती है क्योंकि अधिकतर हीरा पट्टी क्षेत्र वन विभाग के अंदर है, इसलिए आसानी से मजदूरों को हीरा खदान लगाने के लिए पट्टा उपलब्ध नहीं हो पाता है। इसी कारण अधिकतर मजदूर पत्थर खदानों में काम कर अपने परिवार का भरण पोषण करते हैं। लेकिन इन मजदूरों के स्वास्थ्य की चिंता ना तो जिला प्रशासन को है और ना ही जिले के जिम्मेदार जनप्रतिनिधियों को। पत्थर खदानों में काम करने वाले मजदूरों को एक लाइलाज बीमारी का भी सामना करना पड़ता है, जिसे सिलिकोसिस नाम से जाना जाता है। ये बीमारी पत्थर खदानों में काम करते समय सिलिका नाम की डस्ट से होती है, क्योंकि ये डस्ट पत्थर को फोड़ने के समय शरीर में प्रवेश कर जाती है और फेफड़ों सहित शरीर के अंदरूनी अंगों को धीरे धीरे अपनी चपेट में ले लेती है। आज तक इस बीमारी का कोई इलाज नहीं है। वहीं अगर इस बीमारी का कोई इलाज नहीं है, वहीं अगर आज तक इस बीमारी का कोई इलाज नहीं है, वहीं अगर इस बीमारी की चपेट में आए मजदूरों के आंकड़ों की बात करें तो सबसे पहले वर्ष 2010-11 में पन्ना जिले में इन मजदूरों के स्वास्थ्य परीक्षण के लिए कैंप लगाया गया था, जिसमें डॉक्टर बी मुरली और अमेरिका के फ्रैंक डॉक्टर ने सिलिकोसिस बीमारी को चिन्हित किया था और लगभग 122 मजदूरों को चिन्हित किया गया था। जिले में अब तक मजदूर संघ के आंकड़ों के अनुसार 27 सिलिकोसिस पीड़ित मजदूरों की जान जा चुकी। वहीं सरकारी आंकड़े में ये चौदहवें मजदूर की मौत हुई है।
सिलिकोसिस की बीमारी थी उन्हें। करीब हो गए हैं पंद्रह से अठारह साल बीस साल तक। और बचपन ही से शुरू से करते रहे काम। पत्थर खदान में। जब वो सोसाइटी की पुलिस थी, जब वो वहीं से बचपन से करते रहे, वो शुरू से एंड तक अभी तक। नए गाँव में भी हुआ, यहाँ भी हुआ। तो ना इलाज रहा, कम दवाई भी होती रही, जब तक दवाई होती रही तो चलती रही और उसके बाद कुछ दिन के लिए बंद हो गई, तो उनकी ये हालत हो गई। शासन के लिए करते हैं कि वो भी मजदूरी करते थे, हम भी मजदूरी करते हैं, तो हम चाहते हैं कि कुछ हमारी सहायता हो।
ये पत्थर खदानों में जो मजदूर पत्थर तोड़ने का काम करते हैं, हीरा खदानों में जो पत्थर तोड़ने का काम करते हैं, जो क्रेशर गिट्टी का काम करते हैं मजदूर, तो सिलिका डस्ट बहुत बारीक डस्ट होती है जो नाक और मुंह के माध्यम से लंग्स में जाती है और लंग्स को बिल्कुल जाम कर देती है, पत्थर कर देती है और ये मजदूर तिल तिल कर मरते हैं। इनको बहुत मुश्किल में मौत आती है।
क्योंकि अब हबीब खान की ही बात हम करें तो ये 2010 से लगातार अभी तक संघर्ष करते रहे हैं। आज पन्ना के मोहल्ला आगरा में हबीब खान नाम के मजदूर जो सिलिकोसिस विक्टिम्स थे, आज उन्होंने साढ़े चार बजे दोपहर में अंतिम सांस ली और उनकी मौत हो गई। दुनिया में इसका अभी तक कोई इलाज नहीं। उसका कारण ये है, ये इतनी बारीक डस्ट है और लंग्स में जाके ये चर्बी के साथ मिल जाती है, जिसको कभी निकाला नहीं जा सकता। अभी तक जो हम लोगों ने, संस्थाओं ने जो अध्ययन किया है, उसके माध्यम से 27 मजदूर सिलिकोसिस विक्टिम्स जो चिन्हित हुए थे, उन ख़त्म हुए हैं। और कुल मिला के 122 मजदूर जो हम लोगों ने अपने कम संसाधनों में किए थे, 122 मजदूर चिन्हित हुए थे 2010 और 12 के कैंप में, जो डॉक्टर भी मुरली जो हालैंड से डॉक्टर आए थे उन्होंने जांच की थी, और एक डॉक्टर फ्रैंक अमेरिका के जिन्होंने एक विक्टिम्स का उन्होंने जांच करके सबसे पहले ये आइडेंटिफाई किया था कि पन्ना में सिलिकोसिस बीमारी है। तो उसी वक्त 2013 में पन्ना के तत्कालीन विधायक श्रीकांत दुबे ने इस मुद्दे को विधानसभा में उठाया, तब जाके सरकार ने, मध्य प्रदेश सरकार ने ये माना कि हाँ पन्ना में सिलिकोसिस है। ये चूँकि चिन्हित मजदूरों में से एक हैं जिनको 2010 में डॉक्टर मुरली ने चिन्हित किया था, उसके बाद मध्य प्रदेश सरकार के निर्देशन पे बुंदेलखंड मेडिकल कॉलेज की पूरी टीम पन्ना आई थी और उन्होंने भी इनको चिन्हित किया था और इनका नाम सिलिकोसिस प्राथमिकता के तौर पे दर्ज किया गया था और इलाज के दौरान इनकी मृत्यु हुई है।